हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल पर। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं, हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं दृश्य IAS की Quick Book, उसकी सीरीज चल रही है, जिसमें अभी फिलहाल हम कर रहे हैं भारतीय संविधान, राज्य व्यवस्था एवं गवर्नेंस। तो चैप्टर नंबर टेन जो है अब स्टार्ट करेंगे, जो कि है कार्यपालिका। कार्यपालिका यानी कि the executive, ठीक है। तो गाइस, अगर आप लोगों को जो मेरा पढ़ाया हुआ है पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करा करिए, और चैनल को अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो एक दो वीडियो देखिए, अगर आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो गाइस, हमेशा की तरह सबसे पहले हम लोग चैप्टर की स्टार्टिंग में बात करते हैं सिलेबस की। तो देखिए, हम लोगों ने चैप्टर नंबर वन से स्टार्ट किया है और अभी जो है हम पहुंच चुके हैं चैप्टर नंबर टेन पे, यानी कि कार्यपालिका, ठीक है। यहाँ पे हम बात करेंगे संघ की कार्यपालिका, फिर आगे जो भी टॉपिक्स हैं हम वो देख लेंगे, राज्य की कार्यपालिका देखेंगे हम लोग, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं हम लोग। आप एक बार जो है ना सिलेबस को एक बार देख सकते हैं पूरी तरह से, और अगर गाइस आप लोग अगर Ghatna Chakra की वीडियोस करना चाहते हैं तो आप जो मेरे चैनल है, चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पे आपको Ghatna Chakra की सारी वीडियोस मिल जाएंगी, जो कि आर ओ ए आर ओ का एग्जाम आने वाला है उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो दोस्तों, जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे, अभी हम करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर टेन, जो कि है आपका कार्यपालिका, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ पे एक छोटा सा चार्ट है जिसमें एक लिखा है यहाँ पे कार्यपालिका, यहाँ लिखा है संसदीय सरकार की व्यवस्था। देखिए भारत में जो अगर हम व्यवस्था की बात करें तो हमारी संसदीय व्यवस्था है, यानी शासन प्रणाली की, ठीक है। अच्छा, इसमें क्या लिखा है, यहाँ पे लिखा है एक संघ की कार्यपालिका होती है, एक राज्य की। हम जैसे देखते हैं पूरा भारत एक संघ के नाम पर हम उसकी कार्यपालिका देख लेंगे और उसके जो छोटे छोटे राज्य हैं उसकी अलग से देख लेंगे, ठीक है, यानी कि ये लिखा है। अच्छा, अगर हम बात करें कि जो संघ की कार्यपालिका है उसका निर्माण कैसे होता है, देखिए उसमें क्या क्या है। देखिए उसमें हमारे पास राष्ट्रपति है, तो देखिए इसमें हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे, राष्ट्रपति को पढ़ेंगे हम, उपराष्ट्रपति को पढ़ेंगे, प्रधानमंत्री और जो मंत्रिपरिषद है एक साथ उसको पढ़ लेंगे, और फिर है महान्यायवादी, ठीक है। उसी तरह आप देखिए राज्य की कार्यपालिका में कैसे होता है, जैसे यहाँ पे राष्ट्रपति होते हैं, यहाँ पे राष्ट्र राज्यपाल होता है, ऑलमोस्ट एक जैसा, ठीक है। यहाँ पे गाइस यहाँ लिखा है उपराष्ट्रपति, ठीक है, उपराष्ट्रपति को अभी हम छोड़ देते हैं। यहाँ पे देखिए यहाँ लिखा है प्रधानमंत्री, तो राज्य में होता है मुख्यमंत्री। यहाँ पे जो संघ की मंत्रिपरिषद होती है वैसे ही राज्य में भी मंत्रिपरिषद होती है, मतलब विधानसभा की, राइट। और वैसे ही जैसे यहाँ पे लिखा है महान्यायवादी, वैसा ही यहाँ पे होता है महाधिवक्ता, ठीक है, एक जैसे ही होते हैं जो संघ में होते हैं और राज्य में अलग होते हैं, ठीक है। मतलब काम वही होता है, एक संघ के लेवल पे काम करते हैं, एक राज्य के लेवल पे काम करते हैं। चलो अब आगे बढ़ते हैं हम थोड़ा सा।
तो दोस्तों देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ लिखा है भारतीय संविधान जो है आपका केंद्र और राज्य दोनों में संसदीय सरकार की व्यवस्था करता है। मतलब आ, केंद्र में भी संसदीय सरकार है और राज्य में भी है, ठीक है। जैसे केंद्र में आप संसद देखते होंगे, राज्य में आप विधायक वो देखते होंगे, क्या बोलते हैं, विधानसभा। अब लिखा है जहां एक तरफ आर्टिकल 74, 75 के माध्यम से केंद्र में संसदीय स्वरूप की व्यवस्था है, वहीं दूसरी ओर अगर हम बात करें तो आर्टिकल 163, 64 के माध्यम से राज्य में आप संसदीय व्यवस्था देखते हैं, यानी कि जो आप विधानसभा देखते हैं, विधान परिषद जो भी है, विधानमंडल आप देखते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या बोला, संसद की जो बात करी गई है केंद्र में वो आर्टिकल 74, 75 में है, और वही चीज राज्य में किसमें है, आर्टिकल 163, 64 में। याद हो जाए तो ठीक है, नहीं याद हो तो भी ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब लिखा है संसदीय व्यवस्था में कार्यपालिका अपनी नीतियों कार्यों के लिए विधायिका के प्रति उत्तरदायी होती है। मतलब हमने कहा कि देखिए संसद संसदीय व्यवस्था में दो चीजें हम ले लेते हैं, एक होती है कार्यपालिका, एक कह देते हैं विधायिका, राइट। तो जो कार्यपालिका जो भी काम होती है उस काम के लिए उत्तरदायी किसके प्रति होती है, विधायिका के प्रति होती है। परंतु सरकार की राष्ट्रपति शासन व्यवस्था में कार्यपालिका का विधायिका के प्रति उत्तरदायित्व नहीं होता, यानी कि अब एक तो शासन ये वाली बात कह दी, ठीक है, जिसमें ना कार्यपालिका जो है विधायिका के प्रति उत्तरदायी होती है। दूसरी बात, एक होता है राष्ट्रपति शासन, ठीक है, जैसे आप यूएसए में देखते हैं, तो वहां पे जो कार्यपालिका है ना वो विधायिका के प्रति उत्तरदायी नहीं होती है, ठीक है। जैसे भारत में होती है बट यूएसए में नहीं होती है, क्योंकि वहां पे क्या है, राष्ट्रपति शासन है। हमारे हमारे यहाँ संसदीय शासन या संसदीय व्यवस्था है तो अलग हिसाब किताब है। और इसमें लिखा संवैधानिक रूप से अपने कार्यकाल के मामले में विधायिका से स्वतंत्र। अच्छा कहाँ पे, हाँ मतलब ये जो राष्ट्रपति शासन की इसने बात करी, इसने कहा कार्यपालिका जो है विधायिका से स्वतंत्र होती है, उत्तरदायी नहीं होती है कार्यपालिका जो है विधायिका के प्रति। हाँ क्यों, क्योंकि कार्यपालिका संवैधानिक रूप से अगर हम बात करें तो कार्यपालिका के कार्यकाल के मामले में अगर हम बात करें तो ये विधायिका से स्वतंत्र होती है। मतलब अगर हम मंत्री, जैसे भारत में अगर मंत्रिपरिषद की बात करते हैं तो वो पूरी की पूरी मंत्रिपरिषद जो है विधायिका यानी जो संसद है उसके प्रति, वो भी लोकसभा के प्रति जो होती है उत्तरदायी होती है, ठीक है। अमेरिका में ऐसा नहीं होता है, उनकी फिक्स होता है टाइम पीरियड कि सरकार बन गई तो पाँच ही साल में हटेगी, हमारे यहाँ पहले भी हट सकती है, ठीक है। अच्छा, इसमें लिखा है संविधान के भाग पाँच के आर्टिकल 51 से लेकर 78 तक हम बात करते हैं संघ यानी कि केंद्र की कार्यपालिका की, ठीक है। अगर हम वही राज्य की बात करें, देखिए केंद्र की कार्यपालिका की बात हम भाग पाँच में करते हैं, राज्य की कार्यपालिका की बात हम छह में करेंगे, भाग छह में। तो केंद्र की कार्यपालिका आर्टिकल 52 से लेकर 78 की बात करते हैं, और राज्य में हम अगर बात करते हैं 153 से लेकर 170 सिक्सटी सेवन तक करते हैं, ठीक है। यानी केंद्र की कार्यपालिका और राज्य की कार्यपालिका। आगे बढ़ते हैं। अब लिखा है कि भारतीय संघ की कार्यपालिका का निर्माण, जहाँ अभी हमने ऊपर देखा भारतीय संघ की कार्यपालिका में कौन कौन था, तो राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद और महान्यायवादी था। वहीं अगर राज्य की कार्यपालिका की बात करते हैं तो राज्यपाल था, मुख्यमंत्री, मंत्रिपरिषद और महाधिवक्ता, जैसा कि आपने यहाँ पे देखा चार्ट में, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसने लिखा है कि जो संघीय कार्यपालिका यानी कि केंद्र की जो कार्यपालिका है, संघीय कार्यपालिका और राज्य की कार्यपालिका का निर्माण चूंकि विभिन्न पदाधिकारियों से मिलकर होती है, इसलिए कार्यपालिका स्वरूप को, कार्यपालिकीय स्वरूप को केंद्र और राज्य के संदर्भ में अलग-अलग समझते हैं। मतलब अब आप यहाँ देखिए, अगर आप कार्यपालिका की बात करें, कार्यपालिकीय स्वरूप को देखें, बात, बात अगर हम करें तो केंद्र और राज्य के संदर्भ में आप अलग-अलग समझिए, ठीक है। चलो अब देखते हैं। पहला लिखा है हम संघ की कार्यपालिका की बात करेंगे, बाद में हम राज्य की, ठीक है। तो उन दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस होगा, ठीक है, देखेंगे क्या, ठीक है। तो पहले हम सेंट्रल लेवल पे बात करते हैं, केंद्र की बात करते हैं, यानी कि संघ की बात करें तो उसमें देखिए सबसे पहला यहाँ पे आगे आपका भारत का राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो देखिए यहाँ लिखा है कि जो भारत का राष्ट्रपति ना भारत का प्रथम नागरिक होता है, तो ये बन गया एक क्वेश्चन आपका, ठीक है। भारत का प्रथम नागरिक कौन है? भारत का राष्ट्रपति, ठीक है। ये राष्ट्र का अध्यक्ष, राष्ट्राध्यक्ष एवं राष्ट्र की एकता, अखंडता, सुदृढ़ता का क्या होता है? परिचायक होता है। यानी एक और क्वेश्चन देखिए, राष्ट्राध्यक्ष कौन है? तो वो राष्ट्रपति है। संविधान में संघ की कार्यपालिका शक्तियां जो है राष्ट्रपति को प्राप्त है, परंतु वास्तविक शक्तियां जो है आपका प्रधानमंत्री उसकी मंत्रिपरिषद में। मतलब देखिए अब दो तरह की शक्तियों की बात करें, इसने कहा अगर हम कार्यपालिका पालिका शक्ति की बात करें तो वो प्रेसिडेंट के पास है, ठीक है, प्रेसिडेंट में निहित है। लेकिन हम वास्तविक शक्ति की बात करें ना तो भैया वो प्राइम मिनिस्टर और जो उनकी मंत्रिपरिषद है उनके पास है। मतलब कहने को तो शक्तियां राष्ट्रपति के राष्ट्रपति के पास है, लेकिन वास्तव में ना उनके पास नहीं है। भारत की हम बात करें, बाकी जगह की बात नहीं करें, तो वास्तव में देखा जाए तो पीएम और क्या है उनकी जो मंत्रिपरिषद है उनके हाथ में है शक्तियां। अब देखिए भारतीय संविधान द्वारा आर्टिकल 52 के माध्यम से राष्ट्रपति के पद का प्रावधान किया गया है, यानी कि आप राष्ट्रपति के पद की बात करते हैं तो आर्टिकल 52 में। आर्टिकल 53 की अगर बात करें तो भारत का राष्ट्रपति अपनी कार्यपालिका संबंधित समस्त समस्त शक्तियों का प्रयोग स्वयं और अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से करता है। मतलब उसके पास जो शक्तियां हैं उसका जो वो प्रयोग है या तो वो स्वयं कर सकता है या फिर अपने जो अधीनस्थ अधिकारी हैं उनकी हेल्प से कर सकता है, ये लिखा हुआ है आर्टिकल 53 में। अच्छा, अब देखिए निर्वाचन की बात करें राष्ट्रपति के तो वो आता है आर्टिकल 54 में। तो कुछ चीजें इंपॉर्टेंट है, जैसे 52 राष्ट्रपति के पद की बात करता है, 53 में वो शक्तियों का शक्तियों का यूज कैसे करता है उसकी बात, 54 में इसका जो राष्ट्रपति है उनका निर्वाचन कैसे होता है। अच्छा, राष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचन मंडल के सदस्यों के द्वारा होता है, यानी कि एक निर्वाचन मंडल के द्वारा होता है। जनता जो है प्रत्यक्ष रूप से, प्रत्यक्ष यानी कि जनता, आप और हम डायरेक्ट जाके राष्ट्रपति के लिए वोट नहीं करते, ठीक है। तो इसने कहा जनता प्रत्यक्ष रूप से राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग नहीं लेती है, ठीक है। जनता द्वारा जो निर्वाचित, जो जनता द्वारा निर्वाचन संबंधी कार्य अप्रत्यक्ष रूप से उसके द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों के माध्यम से होता है। यानी सपोज कि आप यहाँ पे हैं ये, ठीक है, आपने किसको चुना, आपने एक बंदे को चुना जो कहाँ बैठ गया जाके लोकसभा में, लोकसभा यानी कि पार्लियामेंट में जाके बैठ गया। अब ये बंदा क्या करता है ना, प्राइम प्रेसिडेंट के लिए इलेक्शन करता है, यानी कि आप डायरेक्ट तो नहीं इलेक्शन कर रहे हैं, लेकिन हाँ एक तरीके से आप देखें तो आप कर रहे हैं अप्रत्यक्ष रूप से, क्योंकि आपने अपने, आपका ही प्रतिनिधि यहाँ पे आके बैठा है ये लोकसभा में, आपका चुना हुआ, तो वो कर रहा है आपकी, आपकी तरफ से, ठीक है। चलिए, यानी आप अप्रत्यक्ष रूप से जो है राष्ट्रपति का चुनाव करते हैं, प्रत्यक्ष रूप से नहीं करते। अब देखिए राष्ट्रपति का निर्वाचक मंडल की बात करते हैं। देखिए इसमें लिखा है शामिल, जब राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है ना तो उसके, उसमें कौन-कौन शामिल होता है, मतलब राष्ट्रपति को वोट देने के लिए, और कौन-कौन शामिल नहीं होता है उसकी भी बात कर लेते हैं। देखिए, देखिए संसद में दोनों, दो सदन होते हैं, लोकसभा राज्यसभा, राइट। तो संसद के दोनों सदस्यों के जो निर्वाचित, देखिए कुछ सदस्य निर्वाचित होते हैं संसद में, लोकसभा में भी राज्यसभा में भी, और कुछ क्या होता है मनोनीत होते हैं, राइट, राष्ट्रपति मनोनीत करता है। चलिए, तो इसने कहा कि कौन-कौन वोट दे सकता है राष्ट्रपति के चुनाव में। तो देखिए संसद के जो दोनों सदन यानी कि लोकसभा राज्यसभा के सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे लिखा है निर्वाचित सदस्य, है ना। संसद के दोनों सदनों के जो मनोनीत सदस्य होते हैं ना, जो अलग से आ जाते हैं, जो, जो कुछ अच्छा काम करते हैं, अपनी फील्ड में अच्छा काम करते हैं, वो मनोनीत किए जाते हैं, वो डायरेक्ट उन्हें उनको बुला के संसद में बिठा दिया जाता है, यानी कि एमपी बना दिया जाता है। वो, वो वोट नहीं करते हैं राष्ट्रपति के लिए, एक बात। अब इसने कहा राज्य की विधानसभाओं के भी निर्वाचित सदस्य, देखिए राज्य में जो विधानसभा होती है, विधानसभा भी होती है, विधान परिषद भी होती है, तो उसके जो है ना विधान परिषद की यहाँ बात ही नहीं करेगी, खत्म करो, विधान परिषद के सदस्यों की बात ही नहीं करेंगे। विधानसभा में जो निर्वाचित सदस्य हैं उसकी बात करेंगे, और जो मनोनीत सदस्य वो नहीं देंगे वोट, ठीक है, सिर्फ निर्वाचित सदस्य, दो बात हो गई। अब देखिए केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली और पुडुचेरी में विधानसभाएं हैं, ठीक है, तो उसके भी निर्वाचित सदस्य, ठीक है, वो भी वोट करेंगे, ठीक है, यानी कि निर्वा-, राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग लेंगे। अब देखिए यहाँ पे लिखा है राज्य विधान परिषदों के निर्वाचित और मनोनीत सदस्य नहीं लेंगे। देखिए अब देखिए यहाँ पे विधानसभा लिखी थी, विधान, विधान मंडल होता है, विधानसभा होती है, विधान परिषद होता है राज्यों में, कुछ राज्यों में विधान परिषद भी है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने सिर्फ विधान मंडल, विधानसभा की बात करी। अब इसका विधानसभा के तो चाहे वो निर्वाचित सदस्य हो चाहे मनोनीत सदस्य हो, भाग नहीं लेते हैं। चलिए, ये उन विधान परिषद कुछ ही राज्यों में है, ठीक है, हर राज्य में नहीं। अब दूसरा दिल्ली और पुडुचेरी, अभी हमने बोला केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली पुडुचेरी की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, ठीक है। अब यहाँ लिखा है दिल्ली पुडुचेरी में विधानसभा के मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेंगे। देखिए मनोनीत सदस्य कहीं भाग नहीं ले रहे हैं, ठीक है।
और विधान परिषद की अगर बात करें तो उसके मनोनीत सदस्य भी नहीं ले रहे, निर्वाचित भी नहीं ले रहे। अच्छा, इसमें लिखा है किसी सभा के विघटन की स्थिति में उस सभा के सदस्य, यानी कि अगर लगता है कि कोई सभा जो है विघटित होने वाली है, यानी कि उनकी सरकार गिरने वाली है, तो चाहे उसके निर्वाचित सदस्य हों चाहे वो उसके मनोनीत सदस्य हों, वो दोनों ही भाग नहीं लेंगे। आगे बढ़ जाते हैं। अब देखिए राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति की बात करते हैं, आर्टिकल 55 में लिखा है, ठीक है। देखिए राष्ट्रपति के निर्वाचन के में जो है विभिन्न राज्यों का प्रतिनिधित्व समान रूप से होना चाहिए। कैसे? अब देखिए गाइस क्या होता है कि अगर हम यूपी की बात करें और हम क्या सिक्किम की बात करें, क्या दोनों में समान प्रतिनिधित्व की बात कर सकते हैं आप? नहीं, आप नहीं कर सकते, क्योंकि यूपी एक बहुत बड़ा राज्य है, बहुत ज़्यादा लोगों वाला, बहुत ज़्यादा इसमें एमपीज मिल जाएंगे आपको, एमएलए मिल जाएंगे। सिक्किम में वहीं आप कुछ सीट्स मिलती हैं एमपी की, कुछ ही एमएलए की होंगी, तो आप इन दोनों को एक तराजू में तोल नहीं सकते एक साथ कि हाँ दोनों बराबर बराबर नहीं होते हैं, ठीक है। लेकिन हमें बराबर करने की कोशिश करनी है पूरी तरह से। अब देखिए क्या लिखा है, राष्ट्रपति के निर्वाचन में विभिन्न राज्यों का प्रतिनिधित्व समान रूप से होना चाहिए, चाहे वो सिक्किम हो, यूपी हो, चाहे वो गोवा हो, कुछ भी हो, ठीक है। तथा संघ और राज्यों में क्या समानता भी होनी चाहिए। अब देखो भैया, संघ में अलग सीट्स होंगी, राज्यों को अगर आपने सारे राज्यों के एमएलए को मिला दिया तो बहुत सारे हो जाएंगे, और अगर आपने सिर्फ केंद्र में लोकसभा राज्यसभा को देखा तो जरा से होंगे। तो क्या उनका और जो राज्य में जो एमएलए है उनको भी आपको बराबर करने की कोशिश करनी पड़ेगी। इसलिए संसद और राज्य विधानसभाओं के प्रत्येक सदस्य के मतों की संख्या निम्न प्रकार निर्धारित की जाती है। यानी अब देखिए इसने दो बात करी, एक तो हमने कहा एक छोटा राज्य होगा एक बड़ा राज्य होगा, क्या दोनों में बराबरी हो सकती है? नहीं, हम लेकिन कोशिश करेंगे बराबरी करने की। दूसरा हमने कहा संसद की अगर हम बात करें और राज्य की विधानसभाओं की, हमने कहा अट्ठाईस राज्य और प्लस दो केंद्र शासित प्रदेश, तो यहाँ तो टोटल हो गए तीस, तीस में कितने एमएलए बैठते होंगे? बड़े सारे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे कितने एमपी बैठते होंगे? कम, मतलब इसके कंपैरिजन में तो कम है। क्या बराबर वोट, मतलब इनके मतों का जो वो है प्रतिशत, मतलब आप कह सकते हैं मत भार जो है बराबर होगा? नहीं, हम लेकिन कोशिश करेंगे दोनों को बराबर करने की, ठीक है। चलो अब यहाँ देखते हैं क्या कहानी है। देखिए विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य के मतों की संख्या उस राज्य की जनसंख्या को राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य एक हजार से गुणनफल से प्राप्त संख्या द्वारा भाग देने पर प्राप्त होती है। मतलब समझिए, इसने लिखा है कि सपोज हम किसी एक राज्य की बात कर रहे हैं, हम कह रहे हैं यूपी की बात कर रहे हैं, यूपी थोड़ा बड़ा है, यूपी को छोड़ो, हम बात कर रहे हैं सिक्किम की, ठीक है। हमने कहा सिक्किम, और इसने कहा सिक्किम में सपोज हमने कहा कितने विधायक बैठे हैं, हमने कहा भैया पचास विधायक बैठते हैं सिक्किम की विधानसभा में, राइट, विधानसभा की बात कर रहे हैं। तो सिक्किम की विधानसभा में जो पचास है उसमें हमने कह दिया निर्वाचित पचास है, ठीक है। अच्छा, अब इसमें लिखा है कि एक, अब इन इन पचास में से एक विधायक के मत का मूल्य बताना है हमें, हमें हर एक का बताना है, सिक्किम के भी बताना है, यूपी के भी जो एक विधायक है उसका मत मूल्य कितना है, मत का मूल्य, ठीक है, वैसे उत्तराखंड का वैसे, ठीक है, हमने सिक्किम ले लिया। तो इसने कहा एक विधायक के मत का मूल्य बताओ सिक्किम के, सबसे पहले हम सिक्किम की बात कर रहे हैं। तो इसने कहा राज्य की कुल जनसंख्या कितनी है, सबसे पहले ये बात हमने कह दिया भैया दस लाख है, ठीक है, ज़्यादा हो गई, हमने कह दिया दो लाख जो है जनसंख्या है, ठीक है, सिक्किम की। अच्छा, हम एक विधायक की बात कर रहे हैं अभी सिर्फ सिक्किम के, पचास में से एक, ठीक है। अब इसमें लिखा है राज्य विधानसभा के निर्वाचित कुल सदस्य, हमने कहा टोटल पचास सदस्य थे जो निर्वाचित थे, और फिर क्या करना है into one by one thousand करना है। अब इसको सॉल्व कर देंगे जब आप, तो यहाँ पे क्या होगा, एक विधायक के मत का मूल्य आ जाएगा। आई होप इतनी सी बात आपको समझ में आई हो, ठीक है, सिर्फ सिक्किम का। वहीं अगर हम क्या करेंगे, अगर हम यहाँ पे यूपी लेके चलेंगे तो वहाँ पे हिसाब किताब और बदल जाएगा, ठीक है। जहां हमने यहाँ सिक्किम में पचास लिखा था, वहीं आप यूपी में ये संख्या ज़्यादा हो जाएगी, उत्तराखंड में कुछ और हो जाएगी, ठीक है। तो उस हिसाब से एक विधायक के मत का मूल्य आप हर राज्य का निकाल सकते हैं। अब इसने कहा ध्यान है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में प्रत्येक एम एल ए के वोट का मूल्य अलग अलग राज्य में अलग अलग होगा। सही बात है, सिक्किम में हिसाब किताब अलग है, वैसे यूपी में अलग होगा, यूके में अलग होगा। मतलब हर राज्य में हर जो एक एक विधायक है उसके मत का मूल्य अलग अलग होगा। बिल्कुल सही बात है। आगे बढ़ते हैं। अब इसे लिखा संसद के प्रत्येक सदन के निर्वाचित सदस्यों के मतों की संख्या। अब हम पहुंच गए हैं पार्लियामेंट में भारत की, ठीक है। तो वहां पे लिखा है, वहां पे क्या होगा कि जो सांसद होते हैं, यानी कि एमपी की बात कर रहे हैं हम, ठीक है, जिसे आप और हम वोट कर, देखिए चाहे वो क्या बोलते हैं लोकसभा राज्यसभा की आप बात करें, एमपी होते हैं वो, ठीक है। तो देखिए एक सांसद के मत का मूल्य देखिए यहाँ पे, अब देखिए सभी राज्यों के विधायकों के मत के मूल्य, कुल मूल्य, मतलब जैसे गाइस अभी आपने क्या किया, ऊपर ऊपर आपने ना एक एक विधायक का निकाल लिया, ठीक है, आपने हर राज्य में निकाल लिया। सपोज सिक्किम में मान लीजिए पचास हो गए, पचास विधायक हो गए, ठीक है, वैसे ही यूपी में कुछ हो जाएंगे, हमने कहा था तीन, मतलब जितने भी है, तो आपने उन सबको कर दिया, उसके इनके जितने भी मत के मूल्य जो आपने निकाले कैलकुलेट करे हैं, उन सबको आप क्या करेंगे, प्लस कर देंगे, ऐड कर देंगे, यानी सब सभी राज्यों के विधायक जितने भी हैं उनके मतों के मूल्य को आप मिला देंगे, ऐड कर देंगे, ठीक है। एक बात, क्योंकि आप एक सांसद का निकाल रहे हैं, यानी कि आप एमपी का निकाल रहे हैं आप, ठीक है, तो जितने भी विधायक का निकाला उन सबको आप ऐड कर दीजिए, फिर अपॉन मतलब डिवाइड किससे करेंगे हम, इसे आप लिखा है संसद के निर्वाचित सदस्यों की कुल सदस्य संख्या, ठीक है, यानी कि जो संसद में जो निर्वाचित सदस्य हैं, लोकसभा में जो निर्वाचित हैं या राज्यसभा में जो निर्वाचित हैं, उनको ऐड कर दोगे, सदस्य कितने हैं टोटल, ठीक है। तो यहाँ पे जो कुल मूल्य निकाला आपने उसको टोटल जो लोकसभा राज्यसभा के सदस्य हैं उसको उसे डिवाइड कर देंगे, तो एक सांसद के मत का मूल्य निकल गया। मतलब हमने यहाँ पे देखा एक विधायक के मत का मूल्य अलग अलग राज्यों में देख लिया हमने, और एक सांसद का भी निकाल दिया, ठीक है, तो एमपीज यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का भी आप निकाल लिया। अब इसमें लिखा है चूंकि राष्ट्रपति का चुनाव जो होता है आनुपातिक प्रतिनिधित्व के माध्यम से। अब गाइस, अब आपको क्या रटना है यहाँ पे, ठीक है। देखिए राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है, क्या रट लो आप, है आनुपातिक प्रतिनिधित्व के माध्यम से, एकल संक्रमणीय मत तथा गुप्त मतदान द्वारा होता है, गुप्त मतदान, ठीक है। इतनी बात आप रट लीजिए क्योंकि ये क्वेश्चन आता है आनुपातिक प्रतिनिधित्व के माध्यम से एकल संक्रमणीय मत और गुप्त मतदान होता है। इसलिए राष्ट्रपति के चुनाव में जो निर्वाचित होने होने के लिए मतों का एक निश्चित भाग प्राप्त हो, आ, करना होता है, मतलब एक एक पर्टिकुलर वोट नंबर्स चाहिए ही चाहिए आप, ठीक है, जिसे हम क्या बोलते हैं कोटा। इसने कहा इतने वोट चाहिए तभी आप राष्ट्रपति बन पाएंगे या आप जीत पाएंगे। तो एक कोटा मतलब कुल वैध मत जो है, कुल पद एक ही है, राष्ट्रपति का एक ही पद है, प्लस वन और प्लस वन ये हो जाएगा तो आपका टोटल कोटा निकल जाएगा कि मतलब आपको एटलीस्ट इतना इतना मतलब एक निश्चित भाग यानी एटलीस्ट एक कोटा इतना जितना भी सॉल्व करके आ जाए उतना आना पड़ेगा। मान लीजिए दो बंदे खड़े हैं राष्ट्रपति के लिए, ठीक है, लेकिन पद तो एक ही है तो एक पद, कुल वैध मत जो जो भी वोट देंगे वो, ठीक है। अब ये जब आप सॉल्व कर देंगे तो आपको पता चल जाएगा। सपोज इसकी संख्या आ गई बारह, यानी कि इन दोनों में से जब सपोज पचास, पचास नहीं, मान लीजिए दो सौ है, तो ये दो बंदे खड़े हैं, इन दोनों में से किसी एक को तो एटलीस्ट दो सौ मत, दो सौ लोग का वोट चाहिए ही चाहिए, ठीक है, तब जाके वो राष्ट्रपति के लिए एलिजिबल मतलब बन बन सकते हैं। अब देखिए राष्ट्रपति चुनाव संबंध संबंधी सभी विवाद जो है, अब देखिए जब राष्ट्रपति का चुनाव होता है तो उसमें कुछ अगर विवाद होता है तो उच्चतम न्यायालय द्वारा उसको निपटाया जाएगा और उच्चतम न्यायालय का जो निर्णय होगा वो अंतिम होगा, यानी कि सुप्रीम कोर्ट जो कह देगा वो मान लेना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो गाइस, हाँ, तो ये वाली बात भी हो जाती है इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब देखिए अब इसमें क्या आप छोड़ सकते हैं, नहीं समझ में आ रहा, ठीक है, मगर ये अगर ये समझ में नहीं, ये रटना पटना कुछ नहीं है, बस ये एक माइंड में रखना है कि किस तरह से हुआ है, ठीक है। अब रटने वाली बात क्या है, मतलब क्या दिमाग में रखना है, हाँ, तो रख जो दिमाग में रखने इस दिमाग में रखने वाली चीज यानी कि जो क्वेश्चन आएगा वो है चुनाव कैसे हो रहा है, अनुपातिक प्रतिनिधित्व के माध्यम से, एकल संक्रमणीय मत और गुप्त मतदान के द्वारा। ये होगी बात, कहानी, ठीक है। इतना रटना है, इतने सारे में मुझे पढ़ाना जरूरी था, क्यों? क्योंकि ये यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। और आपको पहली बार में आपको पता होना भी जरूरी है, भले ये समझ में आया हो नहीं आया, थोड़ा बहुत तो समझ में देखिए आ ही गया होगा। हाँ, इसे फ्यूचर के लिए आपको रट बट के नहीं रखना है, जो रटना था वो बता दिया मैंने, जो याद रखना था वो बता दिया। अब देखिए राष्ट्रपति चुनाव से संबंधित अन्य तथ्यों की बात कर लेते हैं। इसने लिखा मतदाता उम्मीदवारों के नाम के आगे अपना वरीयता क्रम वन टू थ्री फोर आदि अंकित करता है। अब देखिए यहाँ पे कहानी पता है क्या है कि अगर सपोज कि आप एमपी हैं या आप एमएलए हैं, अब वोट कर रहे हैं, ठीक है, बंदा सपोज चार बंदे हैं राष्ट्रपति के लिए, तो सपोज एक का नाम है ए, एक का नाम है बी, एक का नाम है सी, एक का नाम है डी। तो अब आपकी ना यहाँ पे आपको इस तरह से, ऐसे नहीं है कि आप आपने एक को वोट कर दिया काम खत्म, नहीं, यहाँ कहानी ऐसे नहीं चलती है। आपने कहा मैं प्रायोरिटी देता हूँ, मैं चाहता हूँ बी वाला बंदा फर्स्ट नंबर पे अगर बनना हो तो बने, मेरी पसंद तो है बी। उसके बाद मैंने कह दिया हाँ ए सही है, ठीक है, लेकिन मेरी पसंद तो बी थी। फिर उसके बाद मैंने कह दिया ए को सेकंड नंबर दे देते हैं, डी को थर्ड नंबर दे देते हैं, फोर्थ और जो सी है उसको फोर्थ नंबर दे देते हैं। वैसे ही आप जितने भी एम पी एम एल ए हैं ये काम करेंगे, ठीक है। अब कर लिया, मतलब आपको सबको एक वरीयता क्रम में रखना है, किसको आप फर्स्ट नंबर पे रखना, चार बंदे खड़े हैं राष्ट्रपति के लिए, किसको आप फर्स्ट नंबर पे रखना चाहते हैं, किसको सेकंड, किसको थर्ड, किसको फोर्थ पे रखना पड़ेगा आपको। सिर्फ ये नहीं कि मुझे तो बी बंदा चाहिए, यही राष्ट्रपति बनना चाहिए, मैंने खाली बी को वोट कर दिया, ऐसा नहीं होता है। जैसे हम नॉर्मली करते हैं वैसा नहीं करते, ठीक है। अब देखते हैं, अब लिखा है प्रथम चरण में उम्मीदवारों के मतों की गणना उसको प्राप्त प्रथम वरीयता के मत के आधार पर करी जाएगी। अब हमने कहा कि सपोज चार बंदे खड़े थे और चार में चार मतलब ए बी सी और डी इन ये खड़े थे, तो हमने कह दिया भैया टोटल 500 लोगों ने वोट करा है, जिसमें से 200 लोगों ने तो इसको बी को कर दिया, ठीक है, बी जो बंदा खड़ा है उसको कर दिया, ठीक है। और हमने कह दिया कि 100 लोगों ने जो है ए को फर्स्ट नंबर पे रखा। हाँ, तो हमने ऐसे करा, कैसे करा, हमने कहा कि 200 लोगों ने बी को फर्स्ट नंबर पे रखा और 100 लोगों ने ए को फर्स्ट नंबर पे रख दिया। नहीं सौ नहीं, 150 कर देते हैं, 150 ने जो है आ, किसको रख दिया, ए को फर्स्ट नंबर पे रखा। अरे अब कितने बचे भैया, 150 अभी। अब सपोज कि सौ लोगों ने सी को फर्स्ट नंबर पे रख दिया, ठीक है। अब कितने लोग बचे, अभी भी बहुत सारे लोग बच गए गाइस। तो अब कितने बचे गए, पचास ही तो बचे, तो पचास ने डी को फर्स्ट पे रख दिया, इस तरह से। तो अब हमें सपोज अगर ना हमको राष्ट्रपति बनने के लिए सौ दो सौ मतों की जरूरत थी, तो हम देख रहे हैं यहाँ तो पूरे पूरे दो सौ मत बी को मिल गए, बी को राष्ट्रपति बना देंगे, ठीक है। अब कंडीशन को थोड़ा सा बदल देते हैं। हमने कहा कि बी को अगर मान लीजिए दो सौ ना मिले और 180 मिले, ठीक है, और डी को मान लेते हैं कि पचास साठ सत्तर, सत्तर मिल गए, यानी कि हमें चाहिए तो 200 थे लेकिन मिले बी को है 180, ठीक है। तो अब ये हम क्या करेंगे ना गाइस, जो सबसे लास्ट वाला है उसको जो है ना अपने खेल से बाहर कर देंगे, ठीक है। अब उन 70 लोगों के जो वोट है ना उसको बांट देंगे बराबर बराबर इन सब में, ठीक है। आगे देखते हैं क्या लिखा है। देखिए उम्मीदवारों को निर्धारित मत ना पाने की स्थिति में, मतलब हमने कहा कि बी को 200 मिल जाते तो भैया बी बन जाता, राष्ट्रपति, लेकिन नहीं मिल पाए ना 180 मिले उसको, ठीक है। तो इसने कहा उम्मीदवारों को निर्धारित मत ना पाने की स्थिति में मतों के स्थानांतरण की प्रक्रिया शुरू होती है। मतलब कहानी अब दूसरी शुरू होगी, जिसके सबसे कम है उसको खेल से बाहर करो, उसके जो वोट हैं वो बांट दो बाकियों में। अच्छा, फिर हम यही काम करेंगे, देखेंगे अब हो गया क्या बराबर, अगर हो जाएगा 200 मिल गए किसी को तो ठीक है उसको बना देंगे, नहीं तो फिर यही काम करेंगे और ऐसे करते रहेंगे जब तक कि बन ना जाए, ठीक है। ठीक है, ये प्रक्रिया बार बार चलती रहेगी जब तक कि कोई उम्मीदवार राष्ट्रपति ना बन जाए, ठीक है। जो सबसे कम वाला है उसको हटाएंगे खेल से, उसके वोटों को बांट देंगे और फिर देखेंगे 200 हो गए किसी के, हो जाएंगे तो ठीक है आगे बढ़ जाओ, वो राष्ट्रपति बन जाएगा। चलो अब देखिए भाई गाइस, इतना समझ में आ गया हो तो ठीक है, देखिए नहीं समझ में आया तो कोई इतनी टेंशन लेने वाली बात नहीं, आप दोबारा से वीडियो देखो समझ जाओगे, ठीक है। चलो अब हम कुछ पॉइंट्स और लिखे हैं उसे पढ़ते हैं। देखिए, निर्वाचक मंडल के किसी सदस्य का पद रिक्त होने पर राष्ट्रपति चुनाव को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। मतलब इसने कहा जो निर्वाचक मंडल है ना, जो निर्वाचन करवा रहा है, उसमें सपोज कि कोई जो मेंबर है, कोई मेंबर यानी कोई सदस्य का पद, पद जो है रिक्त है, तो क्या ये राष्ट्रपति चुनाव नहीं हो सकता? नहीं हो सकता है तब भी। मतलब इसको आप न्यायालय में चुनौती नहीं दे सकते कि निर्वाचक मंडल का जो एक सदस्य गायब है, मतलब वैकेंट है, सीट मतलब रिक्त है, ठीक है, चुनाव हो सकता है। यदि उच्चतम न्यायालय द्वारा किसी व्यक्ति को राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त नियुक्ति को अवैध घोषित किया जाए तो उच्चतम न्यायालय की घोषणा से पहले उसके द्वारा किए गए कार्य अवैध नहीं माने जाएंगे और प्रभावी बने रहेंगे। मतलब इसने कहा कि सपोज कोई राष्ट्रपति है, ठीक है, तो इसने कहा कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा किसी व्यक्ति की जो राष्ट्रपति के रूप में नियुक्ति है, ठीक है, राष्ट्रपति नियुक्त हो गया तो उसको आप अवैध घोषित अगर कर दिया तो जो सुप्रीम कोर्ट है ना उसके द्वारा, मतलब जो राष्ट्रपति है तो उच्चतम न्यायालय की घोषणा से पहले उसके द्वारा जितने, मतलब राष्ट्रपति के द्वारा जितने भी काम करे गए होंगे वो अवैध नहीं माने जाएंगे, वो प्रभावी बने रहेंगे, ठीक है। मतलब राष्ट्रपति के काम बने रहेंगे जो उसने कर दिए हैं, ठीक है, अवैध नहीं होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए राष्ट्रपति की पदावधि की बात करते हैं, ठीक है। आर्टिकल नंबर 56 कहता है, क्या कहता है देखिए, इसने लिखा है पद धारण करने की तिथि से पांच वर्ष तक, मतलब राष्ट्रपति कब तक अपने पद पे बना रहेगा? अगले पांच साल तक। मतलब आज उसने पद धारण किया तो अगले पांच साल तक रहेगा, नॉर्मली यही बात याद रखिएगा। हाँ, अब देखिए क्या हो सकता है, राष्ट्रपति अपनी जो पदावधि से किसी भी पदावधि में, मतलब जो उसके पांच साल का टाइम है उसमें वो किसी भी समय जो है ना अपना त्यागपत्र दे सकता है। हाँ, अब क्वेश्चन क्या बनता है गाइस, इंपॉर्टेंट बात कि राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको देता है? तो राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र देता है उपराष्ट्रपति को, पांच साल के बीच में अगर वो उसका मन करे तो वो दे सकता है, ठीक है। राष्ट्रपति को उसके कार्यकाल पूरे होने से पहले पूर्व महाभियोग होने से पहले जो है महाभियोग की प्रक्रिया द्वारा भी पद से हटाया जा सकता है। मतलब कैसे हटाया जा सकता है, देखिए या तो राष्ट्रपति खुद जो है त्यागपत्र दे दे, किसको देगा, उपराष्ट्रपति को, ये क्वेश्चन बनता है, ठीक है। दूसरा और भी तरीका है, वो उस उसको ना महाभियोग द्वारा भी हटाया जा सकता है, ठीक है। महाभियोग क्या है गाइस, इसके बारे में हम आगे पूरा पढ़ लेंगे। मतलब क्या है ना कि कुछ ऐसा होता है कि मतलब सांसद जो होते हैं वो कहते हैं भैया हमें ये बंदा पसंद नहीं है, फिर उसके एक बिल आता है, बिल पे अगर सहमति बनती है, लोग वोट करते हैं और बहुत सारे लोग ऐसा वोट कर दें कि हाँ ये राष्ट्रपति बनने लायक नहीं है या ये सब प्रॉब्लम है, तो उनको हटा दिया जा सकता है। तो ये महाभियोग जैसी प्रक्रिया कुछ होती है, ठीक है, ये हम बाद में पढ़ेंगे पूरा डिटेल में। तो एक, एक ऐसे हटा सकते हैं। राष्ट्रपति का पद रिक्त होने की स्थिति में क्या होता है, तब तक वह अपना उत्तरदायित्व निभाएगा जब तक कि उसका जो उत्तराधिकारी है ना राष्ट्रपति का पद ग्रहण ना कर ले, ठीक है। और पाँच वर्ष के कार्यकाल के उपरांत भी, मतलब इसने कहा, देखिए क्या कहानी क्या है, इंपॉर्टेंट बात एक और सुनिए। क्या सपोज कि हमने अभी राष्ट्रपति महाभियोग के द्वारा हमने राष्ट्रपति को हटा दिया, एक बात, ठीक है। अब देखो ये राष्ट्रपति ना तब तक अब हटेगा नहीं, हटेगा नहीं, कब तक नहीं हटेगा, जब तक कोई दूसरा राष्ट्रपति बन के उस कुर्सी पे ना बैठ जाए, ठीक है। भले ही एक और चीज देखिए, पाँच साल पूरे होने के बाद भी हम राष्ट्रपति को नहीं हटाते हैं तब तक कि जब तक कि नया राष्ट्रपति आके उस सीट पे ना बैठ जाए। मतलब आप एक मिनट के लिए भी उस सीट को खाली नहीं कर सकते। हाँ, जैसे ही आपका उत्तर उत्तराधिकारी आता है आप सीट छोड़ दीजिए, जब तक आपका उत्तराधिकारी यानी कि अगला राष्ट्रपति नहीं आता तब तक ये सीट नहीं छूटेगी, ठीक है। तो ये त्यागपत्र वाली याद रखिएगा बात, महाभियोग वाली बात याद हो गई, और कब ये अपने सीट से उठता है ये बात, यानी सीट छोड़ता है। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, पुनर्निर्वाचन के लिए पात्रता, आर्टिकल 57 क्या कहता है, भारत का राष्ट्रपति एक से अधिक बार निर्वाचित हो सकता है। मतलब सपोज कोई इस पाँच साल के लिए राष्ट्रपति है, क्या उसके अगले पाँच साल के राष्ट्रपति हो सकता है? हाँ, क्योंकि संविधान में ऐसा कोई उपबंध नहीं है जो राष्ट्रपति के पुनर्निर्वाचन पे प्रश्न चिन्ह लगाता है। मतलब अगर अभी श्री द्रौपदी मुर्मू जो है राष्ट्रपति है, अपने पाँच साल कंप्लीट होने के बाद भी वो बन सकती है, ठीक है। अब देखिए अमेरिका का राष्ट्रपति दो बार से अधिक निर्वाचित नहीं हो सकता, राष्ट्रपति के चुनाव की अधिसूचना चुनाव आयोग जारी करता है। अब देखिए अमेरिका में क्या होता है ना, जैसे अभी जो भी है, ठीक है, तो जो भी राष्ट्रपति अमेरिका में इस पाँच साल के रहेगा वो अगले पाँच साल के लिए भी बन सकता है, लेकिन तीसरी बार नहीं बन सकता, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे लिखा है राष्ट्रपति के लिए अर्हता, शपथ और शर्तों की बात करते हैं। तो क्या क्वालिफिकेशन है राष्ट्रपति बनने के लिए, आर्टिकल 58 कहता है, ठीक है। कोई व्यक्ति राष्ट्रपति तभी निर्वाचित होगा जब वह, पहला, पहली क्या शर्त होनी चाहिए, भारत का नागरिक होना चाहिए। दूसरी, एटलीस्ट पैंतीस साल का हो, पैंतीस छत्तीस सैंतीस जो भी, मतलब कम से कम पैंतीस साल का होना चाहिए। और उसके बाद एक मिनट दोस्तों, और ठीक है। उसके बाद इसने कहा लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो, यानी कि लोक लोकसभा में जो सदस्य बनने की क्वालिफिकेशन है, मतलब जो जो चाहिए शर्तें, वो राष्ट्रपति वो राष्ट्रपति के लिए भी होनी चाहिए। एटलीस्ट वो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो, ठीक है। फिर इसने कहा संघ सरकार या राज्य सरकार या स्थानीय प्राधिकरण <clears throat> या किसी सार्वजनिक प्राधिकरण में लाभ के पद पर ना हो। मतलब राष्ट्रपति अगर वो बन रहा है तो उस वो किसी और जॉब में, मतलब संघ सरकार में किसी पद पर ना हो, राज्य सरकार में किसी पद पर, स्थानीय प्राधिकरण जो होते हैं उसमें किसी पद पर ना हो, सार्वजनिक प्राधिकरण किसी कंपनी वंपनी में है तो वो नहीं हो, जैसे सी सी ई ओ या कुछ ऐसा हो, तो ये लाभ का पद होता है। तो इस ये सब नहीं होना चाहिए। अगर आप राष्ट्रपति बनते हैं तो ये सब चीज़ें आपको पीछे छोड़नी पड़ेंगी, ठीक है। इसने कहा एक वर्तमान राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति किसी राज्य का राज्यपाल और संघ या राज्य का मंत्री किसी लाभ के पद पर नहीं माना जाता। इस प्रकार वह राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार होगा, अर्ह उम्मीदवार होगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, मतलब इसने ये बता दिया कि कौन जो है ना लाभ के पद की बात, मतलब कौन अगर इन पदों पे हो तो लाभ का पद नहीं माना जाएगा। वर्तमान राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, किसी राज्य का राज्यपाल, संघ राज्य का कोई मंत्री है तो किसी लाभ के पद पर नहीं माना जाएगा, मतलब ये कोई लाभ के पद पर नहीं है। तो इस प्रकार राष्ट्रपति पद के लिए ये लोग उम्मीदवार हैं, ठीक है, क्वालिफाई करते हैं कि आप जाओ राष्ट्रपति बन सकते हो। सपोज किसी कंपनी का सीईओ है तो वो राष्ट्रपति बन नहीं सकता जब तक कि वो सीईओ के पद से ना हट जाए। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। और यहाँ लिखा है नोट, ठीक है, इसमें लिखा है संसद निर्हरता निवारक अधिनियम 1959 कई पदों को लाभ के पद के आधार पर निर्भरता से छूट प्रदान करता है। मतलब वो कहता है कई ऐसे पद हैं जिसको हम लाभ के पद को नहीं मानते हैं। ये किस अधिनियम में लिखा है? वो लिखा है संसद निर्भरता निवारण अधिनियम 1959, ठीक है। तो इस अधिनियम में अब तक क्या होता है, पांच बार संशोधन कर चुके हैं, ठीक है। और लाभ के पद को परिभाषित अभी तक नहीं किया गया है कि लाभ का पद है कौन सा आखिर, ठीक है। जो संसद मान लेती है उसको मान लिया जाता है, जो मान नहीं मानती उसको नहीं माना जाता है। लेकिन आर्टिकल 1021 का और नाइन, वन नाइन्टी वन वन में इसका उल्लेख मिलता है। लाभ के पद में निम्नलिखित पद को शामिल नहीं किया गया है। अब देखिए लाभ के पद पे कौन नहीं है, राष्ट्रपति नहीं है, वही जो ऊपर हमने पढ़ा, उपराष्ट्रपति नहीं होता, किसी राज्य का राज्यपाल नहीं होता, संघ राज्य के जो मंत्री होते हैं यानी कि जो मंत्री परिषद आप देखते हैं उसमें जो मंत्री हैं, मंत्रिमंडल में जो मंत्री होते हैं वो भी नहीं होते लाभ के पद में। आते हैं आगे।
और लिखा राष्ट्रपति के चुनाव के नामांकन के लिए उम्मीदवारों के लिए कम से कम पचास, अब देखिए यहाँ पे क्या होना चाहिए। जब आप राष्ट्रपति के चुनाव के लिए नामांकन करते हैं तो एटलीस्ट आपके पास कम से कम पचास प्रस्तावक और पचास अनुमोदक होने चाहिए, अन्यथा वह अपनी उम्मीदवारी खो देगा। मतलब आपके पास एटलीस्ट पचास प्रस्तावक और पचास अनुमोदक होने चाहिए, याद रखिएगा फिफ्टी फिफ्टी। ओके, अब लिखा है प्रत्येक उम्मीदवार भारतीय जो रिजर्व BANK है यानी कि आरबीआई है या सरकारी खजाने में क्या करेगा, एक पंद्रह हजार की जमानत राशि के रूप में, मतलब पंद्रह हजार रुपये जमानत राशि के रूप में जमा करता है। ठीक है, मतलब कहाँ पे करेगा जमा पंद्रह हजार रुपये? अगर आप सपोज आप जो भी मेरी वीडियो सुन रहे हैं, अगर आप पैंतीस साल के हैं और राष्ट्रपति बनना चाहते हैं तो आपको आरबीआई या फिर सरकारी खजाने में पंद्रह हजार रुपये देने पड़ेंगे, उसको हम बोलते हैं जमानत राशि, वहाँ जमा जमा करने पड़ेंगे। इसने कहा यदि जो उम्मीदवार है यानी कि अगर आप, आप जितने भी वोट डाले गए हैं यानी कुल डाले गए मत वोट का एक बट्टे छः भाग आपको अगर नहीं मिलता है, सपोज 600 लोगों ने वोट किया और आपको 600 में से एक बट्टे छः यानी कि 100 वोट नहीं मिलते तो आपकी जो ये राशि है ना यानी पंद्रह हज़ार जो जमानत राशि है उसको क्या कर लिया जाएगा, जब्त कर लिया जाएगा। बस इतनी सी बात, मतलब वो आपको वापस नहीं मिलेगी। अगर आप एक बट्टे छः तक वोट आपको मिल जाते हैं तो आपको आपके पैसे वापस कर दिए जाएंगे। हालांकि पंद्रह हज़ार किसके लिए बहुत है, चले भी जा रहे हैं तो क्या फ़र्क पड़ रहा है। अब देखिए देखिए ये क्यों किया गया था, क्योंकि हर बार ना सपोज कोई एक बंदा है उसका नाम है ए, ठीक है, उसने इस बार भी राष्ट्रपति के चुनाव में वो करा और मिले कितने पचास वोट, फिर उसने अगली बार भी कर दिया, फिर मिले कितने पचास वोट, ऐसे ऐसे करके नहीं मिले उसको, उसकी जमानत राशि मतलब वो हर बार खड़ा रहता। तो इन्होंने सोचा थोड़े से यार पैसे ही लगा देते हैं, शायद इसी चक्कर में लोग आलतू फालतू लोग राष्ट्रपति के लिए चुनाव में ना खड़े हो। हाँ, लेकिन पंद्रह हज़ार रुपये कुछ नहीं होते। अब देखिए यहाँ पे शर्तें हैं, शर्तें क्या लिखी है, आर्टिकल 59 में लिखी क्या। अब देखिए इसमें लिखा वह व्यक्ति जो संसद के किसी भी सदन का सदस्य या राज्य विधानसभा का सदस्य है, ठीक है, यानी कि इसने कहा या लोकसभा या राज्यसभा का सदस्य है या फिर विधानसभा का सदस्य यानी एमएलए है, राष्ट्रपति निर्वाचित होने पर उसे सदन की सदस्यता छोड़नी पड़ेगी। सपोज आप कोई आप जो है लोकसभा के सदस्य हैं यानी एमपी हैं लोकसभा में, ठीक है, तो जैसे ही आप राष्ट्रपति बनते हैं तो आपको ये सदस्यता अपनी एमपी वाली छोड़नी पड़ेगी। वे कोई अन्य लाभ का पद धारण नहीं किया होना चाहिए। हमने कहा किसी कंपनी में आप सीईओ हैं तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, हटाइए, छोड़िए वो पद। राष्ट्रपति को आधिकारिक आवास यानी कि राष्ट्रपति भवन आवंटित होता है, आप राष्ट्रपति भवन में रहेंगे और बिना किराए दिए, आप किराए भी नहीं देंगे। राष्ट्रपति को संसद द्वारा निर्धारित उपलब्धियों, भत्ते और विशेषाधिकार, ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, ठीक है, अगर आप राष्ट्रपति बन गए तो। फिर उसकी उपलब्धियां, भत्ते उसकी जो पदावधि है ना उसके दौरान कम नहीं की जाएगी। मतलब सपोज अगर आप राष्ट्रपति बन गए हो, अगले पाँच साल तक रहेंगे, तब इन पाँच सालों में आपकी जो उपलब्धियाँ हैं या आपके जो भत्ते हैं उसको कम नहीं किया जा सकता, बढ़ा सकते हैं, कम नहीं करेंगे। अब देखिए राष्ट्रपति के लिए शपथ की बात करते हैं, आर्टिकल साठ में आती है, याद रखिएगा ये आर्टिकल। अब देखिए सुप्रीम कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया द्वारा राष्ट्रपति को शपथ दिलाई जाती है। ये बन गया एक क्वेश्चन, राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया दिलाते हैं, ठीक है। यदि अब दूसरी बात सुनिए, अगर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया नहीं हो सपोज, तो ऐसी स्थिति में कौन उच्चतम न्यायालय का कोई वरिष्ठ न्यायाधीश, ठीक है, वो शपथ दिला देगा। मतलब पहले नंबर पे तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होना चाहिए। सपोज मुख्य न्यायाधीश नहीं है, सपोज कहीं घूमने गए हैं, कहीं बाहर हैं, तबीयत खराब है, जो भी है, तो वरिष्ठ न्यायाधीश सुप्रीम कोर्ट का राष्ट्रपति को शपथ दिला देगा। यदि राष्ट्रपति के कर्तव्यों का निर्वहन अन्य कोई व्यक्ति करता है तो उसे इसी प्रक्रिया से शपथ लेनी पड़ेगी। सपोज राष्ट्रपति नहीं है इस वक्त, कहीं गए हैं, किसी वजह से नहीं है, तो सपोज उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति के पद पे बैठा है तो उस उपराष्ट्रपति को भी इसी तरह से शपथ लेनी पड़ेगी। चलो आगे बढ़ते हैं, मतलब राष्ट्रपति के पद पे बैठने से पहले शपथ लेनी पड़ेगी। अब आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रपति शपथ लेता है कि राष्ट्रपति अब क्या शपथ लेते हैं, हालांकि ये नहीं पूछा जाता गाइस, IAS का मुझे अब इतना आइडिया नहीं, PCS में तो नहीं पूछा जाता। चलिए शपथ क्या ले रहे हैं, पहली लाइन, श्रद्धापूर्वक राष्ट्रपति पद का कार्यपाल कार्यपालन करूंगा। सपोज आप बन गए तो आप ये शपथ लेंगे। संविधान और विधि का संरक्षण, प्रतिरक्षण, प्रति परिरक्षण करूंगा। भारतीय जनता की सेवा कल्याण में निरत रहूंगा। ठीक है, कोई नहीं पूछा गया इसमें, बस पढ़ दे रही हूँ, बस इतनी सी बात हो गई, शपथ ले ली राष्ट्रपति ने। अब देखिए यहाँ पे गए भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग। अभी हमने कहा ना महाभियोग द्वारा राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है पाँच साल से पहले भी। एक तो हम कह सकते हैं राष्ट्रपति खुद ही त्याग पत्र दे दे उपराष्ट्रपति को अपना। दूसरा तरीका महाभियोग का होता है जिससे आप राष्ट्रपति को हटा सकते हैं, आप नहीं, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स होते हैं वो वो हटा सकते हैं राष्ट्रपति को। अब देखिए क्या होता है इसमें, तो देखिए भारतीय संविधान में ना आर्टिकल 61 वेरी इंपॉर्टेंट, ये आर्टिकल याद रखिएगा। देखिए सारे आर्टिकल याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन कुछ को आपको याद रखना पड़ेगा, जैसे 61 याद रखना है। देखिए महाभियोग तो याद हो जाएगा आपको, लेकिन ये किस आर्टिकल में है ये आर्टिकल भी याद रखना है आपको। तो भारतीय संविधान के आर्टिकल 61 में इस बात का प्रावधान किया गया है कि राष्ट्रपति द्वारा संविधान का अतिक्रमण करने पर संसद को ये शक्ति है कि वे महाभियोग की प्रक्रिया द्वारा राष्ट्रपति को हटा दे। मतलब देखिए कारण भी लिखा है कि राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा संसद कब हटा सकती है, यदि वो संविधान का अतिक्रमण करता है तो आर्टिकल 61। चलिए कौन हटा रहा है? संसद। किसके द्वारा? महाभियोग की प्रक्रिया के द्वारा राष्ट्रपति को हटा हटा सकती है। देखिए महाभियोग संबंधी आरोप संसद में किसी भी सदन में लगाए जा सकते हैं, यानी कि लोकसभा वाले भी उठ के आ सकते हैं महाभियोग के लिए, राज्यसभा वाले भी उठ के आ सकते हैं कि हम भैया ऐसा कुछ करने वाले हैं। लेकिन शर्त सिर्फ इतनी है, ऐसा करने के लिए चौदह दिन पहले क्या है, राष्ट्रपति को आपको नोटिस देना पड़ेगा। ठीक है, ये नोटिस सदन की कुल संख्या सदस्य संख्या के कम से कम एक चौथाई सदस्यों के हस्ता हस्ताक्षरित होना चाहिए। मतलब कि भैया सदन में बैठे हैं 200 लोग 200 में से कह रहे हैं भैया दो लोग कह रहे हैं कि भैया ये राष्ट्रपति नहीं होना चाहिए। अब यह दो लोग की क्यों माने हम? हम कहते हैं कि जो भी सदन आए उसके कम से कम एक चौथाई सदस्य हस्ताक्षर करके लाएँ और चौदह दिन पहले जो है ना राष्ट्रपति को नोटिस दें कि हम महाभियोग की प्रक्रिया चालू करने वाले हैं। ठीक है, यानी कि ये हो गया आपका कितना पचास, एटलीस्ट पचास सदस्य। अगर 200 सदस्य बैठे हैं 200 सदस्य हैं तो उसमें से 50 सदस्य। ठीक है, अब वैसे ये जो 200 है ये मैं अपने आप से बता रही हूँ, ठीक है, लोकसभा राज्यसभा की कितनी सीट्स हैं ये आप जानते हैं। ठीक है, तो अब आगे बढ़ते हैं। तो ऐसी स्थिति में जिस सदन में आरोप लगाया जाता है उसमें उसमें सदन की कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई बहुमत से संकल्प पारित कर अगले सदन के लिए भेजा, भेज दिया जाएगा और जिससे इस आरोपी की जाँच हो सके। ठीक है, अब देखिए सपोज राज्यसभा वालों ने ये काम करा, राज्यसभा में जितने भी थे सदस्य उसमें से एक चौथाई ने हस्ताक्षर करके कह दिया भैया हम महाभियोग की प्रक्रिया स्टार्ट करने वाले हैं। ठीक है, अब देखिए अब क्या होता है ना, संकल्प पारित करना होता है, तो उसमें एटलीस्ट हमने कहा 200 लोग बैठे थे, ठीक है, तो 200 का दो तिहाई लोग संकल्प पारित करेंगे वोट देकर। ठीक है, तो ये कैलकुलेट कर लेना गाइस, ये कितना हो गया, कुछ चार सौ बट्टे तीन हो गया, ठीक है, तीन हो गया तो ये हो गया वन कुछ थ्री कुछ ऐसे एक सौ तैंतीस पैंतीस जो भी इतने इतने सदस्य के द्वारा जो है ये बहुमत हो गया। तो बहुमत से क्या होगा, संकल्प पारित करना पड़ेगा। जैसे ही यहाँ पे इतना इतने वोट मिल गए सपोज, तो अब ये राज्यसभा से कहाँ जाएँगे हम, लोकसभा में जाएँगे। ठीक है, और जिससे क्या होगा, इन आरोपों की जाँच हो सके। अब यहाँ पे जो आरोप लगाए गए हैं राज्यसभा के सदस्यों के द्वारा, वो क्या होगी, उसकी जाँच होगी अब। ठीक है, संकल्प पारित होने के बाद, संकल्प पारित होने से पहले कुछ नहीं होगा, बाद। ठीक है, दूसरे सदन में राष्ट्रपति अपना पक्ष रख सकता है। देखिए पहले सदन में राष्ट्रपति कुछ नहीं बोलेगा, अब राष्ट्रपति जब राज्यसभा से लोकसभा, देखिए ये चीज मैं जो राज्यसभा से लोकसभा बता रही हूँ वो लोकसभा से राज्यसभा भी हो सकती है, मतलब किसी भी सदन के द्वारा हो सकता है स्टार्ट। ठीक है, अब जब दूसरे सदन की बात आई तो राष्ट्रपति क्या करेगा, अब अपना पक्ष रखेगा, मतलब बताएगा कि ये सही बात है, गलत बात है, जो भी है, मुझे फंसाया गया है, जो भी है। ठीक है, यदि दूसरे सदन द्वारा इन आरोपों को सही पाया गया, जो भी लगाए गए हैं राष्ट्रपति पे, अगर वो सही पाए गए तो उस सदन की कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव जो है पारित किया जाएगा। फिर वही काम यहाँ पे भी होगा। सपोज 500 लोग बैठे, 500 नहीं करते इस 300 करते हैं, 300 लोग बैठे हैं तो 300 का दो तिहाई कितना हो जाएगा, इस यहाँ हो गया 100, यानी कि एटलीस्ट 300 लोग वोट कर देंगे तो जो प्रस्ताव है पारित हो गया महाभियोग वाला। तो इस प्रकार महाभियोग की प्रक्रिया पूरी हो गई। क्यों, राज्यसभा में भी पास हो गया, यहाँ लोकसभा में भी पास हो गया, और राष्ट्रपति को प्रस्ताव पारित होने की तिथि से पद से हट जाना पड़ेगा। सपोज 20 जनवरी दो हज़ार 2024 में ये हुआ, तो इस इस डेट से राष्ट्रपति को अपने पद से हट जाना पड़ेगा। अब देखिए आगे बढ़ते, तो ये महाभियोग की प्रक्रिया हो गई। अब इसने कहा महाभियोग की प्रक्रिया के दौरान राष्ट्रपति को इसमें उपस्थित होने या अपना प्रतिनिधि अपना प्रतिनिधि भेजने का अधिकार है। मतलब राष्ट्रपति अपना उपस्थित भी हो सकता है, अपना प्रतिनिधि भी भेज सकता है। ठीक है, महाभियोग क्या है? एक अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है। देखिए पूर्ण न्यायिक तो अगर आप कहें न्यायालय करता है, लेकिन ये भी एक तरीके से क्या है, एक न्यायिक प्रक्रिया ही है अर्ध न्यायिक। क्यों? क्योंकि आप यार किसी पे आरोप लगा रहे हैं, उसको मान रहे हैं, ये सच भी निकल रहा है, तो ये काम न्यायालय का होता है, लेकिन यहाँ पे भी हो रहा है, तो ये अर्ध न्यायिक प्रक्रिया मानी जाएगी, पूरी तरह से नहीं लेकिन अर्ध न्यायिक। ठीक है, तो गाइस यहाँ पे कितना टाइम हो गया, अट्ठारह मिनट। अब देखिएगा इस निर्वाचन में हमने बात करी थी कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन कौन से सदस्य होते हैं, उसी तरह अब हम बात करेंगे कि जब महाभियोग होता है ना तो कौन से सदस्य होते हैं। ठीक है, देखिए निर्वाचन में हमने बात करी थी इस विधान संसद के सदस्य होते हैं निर्वाचित, लोकसभा के निर्वाचित सदस्य और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य। और जब निर्वाचन की बात करी थी तो हमने विधानसभा भी देखी थी, विधानसभा के भी निर्वाचित सदस्य हमने देख लिए थे। और हमने एक चीज़ और देखी थी कि जो यूनियन टेरिटरी यानी कि केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली पुडुचेरी, उसके भी जो विधानसभा है उसके भी निर्वाचित सदस्य हमने देखे थे जो निर्वाचन में भाग ले रहे थे। अब देखेंगे महाभियोग में, तो देखिए संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य के अलावा मनोनीत सदस्य भी इस प्रक्रिया में भाग लेते हैं, भले ही वे राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते। देखिए अब इसने कहा जो संसद है ना, संसद के दोनों सदन यानी कि लोकसभा और राज्यसभा, तो लोकसभा के भी दोनों सदस्य यानी कि निर्वाचित सदस्य भी और मनोनीत सदस्य भी, ये इसके भी और इसके भी ये भाग लेते हैं महाभियोग में। ठीक है, जब हमने कहा था निर्वाचन के टाइम तो ये मनोनीत सदस्य दोनों के नहीं थे, लेकिन हाँ महाभियोग के समय दोनों हैं। अच्छा आगे बढ़ते हैं, अब आगे एक चीज और देख लूंगा इस फिर, हाँ ठीक है। अब देखिए विधानसभा की यहाँ पे बात नहीं करी गई, जबकि निर्वाचन में भाग ले रहे थे वो। अब देखिए राष्ट्र राष्ट्रपति पर महाभियोग से संबंधित प्रक्रिया में केवल और केवल संसद के दोनों सदस्य जो सदन होते हैं लोकसभा राज्यसभा, उसके निर्वाचित मनोनीत सदस्य ही भाग लेते हैं। देखो अब इसमें कहते हैं केवल और केवल संसद, विधानसभा विधान परिषद की कहानी खत्म। राज्य की विधानसभा, दिल्ली पुडुचेरी की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य इसमें भाग नहीं लेते हैं, भले ही निर्वाचन में ले रहे थे विधानसभा के सदस्य या दिल्ली पुडुचेरी वाले विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग ले रहे थे, लेकिन महाभियोग में ये टाटा बाय बाय दो रही है आप। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अभी तक किसी भी राष्ट्रपति पर महाभियोग नहीं चलाया गया। क्वेश्चन बनता है क्या भारत में आज तक कितने, भारत में आज तक कितने राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया गया है? तो भैया किसी पे नहीं। ठीक है, ये बन गया क्वेश्चन, पता होना चाहिए आपको। ठीक है, अब देखिए भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्ति नियुक्त किए जाने वाले लोग, ठीक है। भारत का जो राष्ट्रपति है वो किस किस को नियुक्त करता है? देखिए, भारत का राष्ट्रपति प्रधानमंत्री को नियुक्त करता है, ठीक है, और उसके अन्य जो अन्य मंत्री हैं वो उसको भी जो है राष्ट्रपति ही नियुक्त करता है, लेकिन किसकी सलाह पे कौन बताता है? प्रधानमंत्री बताता है, लेकिन नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। महान्यायवादी की नियुक्ति कौन कर रहा है? राष्ट्रपति करता है। बहुत इंपॉर्टेंट है भैया कि किस किस की नियुक्ति राष्ट्रपति कर रहा है, ठीक है। प्रधानमंत्री, संघ के अन्य मंत्री, महान्यायवादी, ठीक है, कैग यानी कि नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, इसकी उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश यानी कि जजेस हैं उनकी, फिर मुख्य चुनाव आयुक्त जो जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है या अन्य चुनाव आयुक्त जो उसके साथ होते हैं उनकी भी राष्ट्रपति करता है। लोक, ये UPSC है ना, संघ लोक सेवा आयोग, इसके अध्यक्ष और इसके सदस्य की नियुक्ति राष्ट्रपति। राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, उपराज्यपाल की, प्रशासक की भी नियुक्ति कौन कर रहा है? राष्ट्रपति कर रहा है। वित्त आयोग के अध्यक्ष की और सदस्य की नियुक्ति कौन कर रहा है? राष्ट्रपति कर रहा है। भैया राष्ट्रपति बहुत ही इंपॉर्टेंट आदमी हो गया, आपको एटलीस्ट ये सब पता होना चाहिए, ये क्वेश्चन बनता है, रट लो सोने से पहले, जगने के बाद, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब लिखा है यहाँ पे, देखिए गाइस, राष्ट्रपति के पद की रिक्त, तो गाइस मुझे ऐसा लगता है कि वीडियो हो गई है थोड़ी सी बड़ी, तो अभी इस वीडियो को यहीं पे कर देते हैं एंड, ठीक है। और अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो कर लीजिएगा। Ghatna Chakra की अगर आप लोग वीडियो देखना चाहते हैं आप चैनल की Playlist में चाहिए, क्योंकि आर ओ आर ओ या बहुत सारे एग्जाम के लिए Ghatna Chakra बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगर आप उसको भी पढ़ लेते हैं तो मुझे नहीं लगता कुछ और पढ़ने की जरूरत है। चलिए यहाँ पे वीडियो को एंड करते हैं, बाकी का जो पार्ट है ना वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में लाएंगे, क्योंकि ये वीडियो हो गई है थोड़ी सी लंबी। चलिए गाइस, तब तक के लिए धन्यवाद।